हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं dhanesh और आप देख रहे हैं Krishak india krishak bharat। दोस्तों, अगर आप देसी मुर्गी का पालन करते हो तो आपको पता ही होगा कि इस मौसम में बीमारियां ज़्यादा देखने को मिलती है और इस मौसम में देसी मुर्गी को पालना बहुत ज़्यादा कठिन होता है। तो दोस्तों, आज के इस video में हम जानेंगे कि कैसे ठंड के मौसम में होने वाली बीमारियों से हम अपने मुर्गियों को बचा सकते हैं और किस तरह से हमें ठंड के मौसम में मैनेजमेंट करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस video को शुरू करते हैं। दोस्तों, ठंड के मौसम में पूरा वातावरण ठंडा होता है और ख़ास करके जो हवा चलती है वो ठंडी हो जाती है और अगर वह मुर्गियों को सीधी पड़ रही है तो मुर्गियां बीमार पड़ जाती हैं। तो इसलिए सेट को पर्दे से ढक करके रखना चाहिए। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आप अपने सेट को चौबीसों घंटे पर्दे से ढक करके रखेंगे। ऐसा करेंगे तो गैस बाहर नहीं जाएगा और मुर्गियां बीमार पड़ जाएंगी। तो इसलिए आप रात के समय में लगभग छः इंच ऊपर से छोड़ दें, उसमें हवा आने जाने दें और उसके बाद नीचे वाला जो हिस्सा है उसको ढक दें। और दिन के समय में आप लगभग आठ बजे के बाद पर्दे को पूरी तरह से मतलब नीचे गिरा दें, ताकि हवा अच्छी तरह से अंदर बाहर हो सके और जो भी अमोनिया वगैरह गैस बन रहा है वो बाहर जा सके। अगर आप सेट को ठंड के मौसम में हमेशा पर्दे से ढके रहते हैं तो वहाँ पर ऑक्सीजन की कमी हो सकती है, जिससे आपके मुर्गियों को एसाइटिस की बीमारी हो सकती है, जिसमें आपके मुर्गियों के पेट में पानी भर सकता है। दोस्तों, इसके अलावा अमोनिया गैस भी बन सकता है, जिसके कारण मुर्गियों के आँख में भी समस्या आ सकती है। तो इसलिए आप दिन के समय में पर्दे को पूरा गिरा दें जब धूप निकल आए, और रात के समय में लगभग ऊपर से छः इंच को छोड़ करके नीचे का हिस्सा आप ढक दें। दोस्तों, अगर आपके पास छोटे चूजे हैं तो आप कम से कम तीन दिन तक पूरी तरह से बंद कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही आपके चूजे तीन दिन से ऊपर के हुए, लगभग पाँच छः दिन के हुए, तो ऊपर का छः इंच ज़रूर छोड़ें। बहुत से किसान साथी फ्री रेंज में फार्मिंग करते हैं और वहाँ पर पेड़ पौधा होता है, तो मुर्गियाँ रात के समय में वहीं पर चढ़ जाती हैं और वहीं पर सोती हैं। तो अगर ठंड का मौसम है तो आप ऐसा ना करें, मुर्गियों को सेड के अंदर रखने का ही कोशिश करें। दोस्तों, अगर आपके सेड में छोटे चूजे हैं और ठंड मौसम है तो उनका ब्रूडिंग ज़रूर करें। इसके लिए आप गैस ब्रूडर, इलेक्ट्रिक ब्रूडर या तो हेलोजन का भी उपयोग कर सकते हैं। और अगर आपके पास बड़ा मुर्गी है तो आप पीला वाला जो लट्टू आता है उसको भी जला सकते हैं। अगर सौ वाट का जला रहे हैं तो वो सौ से डेढ़ सौ मुर्गी के लिए काफ़ी होता है। बहुत से किसान साथी पिंजड़े में भी मुर्गी का पालन करते हैं, तो पिंजड़े को पूरी तरह से आपको पैक कर देना है। सिर्फ एक जगह को आपको कहीं से थोड़ा सा छेद उसमें बना देना है, जो आप झिल्ली ढकेंगे या कोई भी त्रिपॉल वगैरह जो ढकेंगे उसमें छोटा सा छेद आप कर सकते हैं, ताकि उसमें से आपके मुर्गियों को हवा मिलता रहे।
दोस्तों, ठंड के मौसम में पानी को चेंज करते रहना चाहिए। अगर आप अपने मुर्गियों को सवेरे पानी दे रहे हैं और उसको वो शाम तक भी नहीं पिए हैं तो उसको आपको शाम को बदल देना है, रात के लिए नहीं छोड़ना है, क्योंकि उसका जो टेम्परेचर है वो डाउन हो जाए रहता है, बहुत ज़्यादा पानी ठंडी हो जाता है तो उसको मुर्गियाँ पीती नहीं हैं। इसलिए अगर आप उसको शाम को चेंज कर देंगे तो जब ताज़ा पानी अपने मुर्गियों को देंगे तो वो मुर्गियाँ उसको आसानी से पी लेंगी। वैसा रात का भी है, अगर रात का पानी बचा हुआ है तो उसको दिन को नहीं चलाना है, उसको पानी को फेंक करके नया पानी फिर से अपनी मुर्गियों को देना है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं और मुर्गियाँ कम पानी पीती है तो बहुत सारी समस्या मुर्गियों में आ जाती है, जैसे कि आपको पता ही होगा गाउट जो बीमारी है पानी की कमी के कारण होता है। इसके अलावा दाना का पाचन सही तरीका से नहीं होगा और मान लिया जाए बासी पानी को ही आप रहने देते हैं और उसको मुर्गियाँ पी भी जाती है तो उनको सर्दी होने का चांस रहता है। इसलिए पानी को कम से कम दिन में दो बार चेंज कर दें, एक तो शाम के टाइम और एक सवेरे टाइम। किसान साथियों, अगर आपके शेड में छोटे चूजे हैं तो आप उनको गुनगुना पानी दें, एकदम ठंडा वाला पानी आपको नहीं देना है। अगर ठंड के मौसम में छोटे चूजों को आठ दिन तक गुनगुना पानी देते हैं तो मोर्टेलिटी बहुत कम होती है। दोस्तों, छोटे चूजों को तो आप मल्टीविटामिन एंटीबायोटिक देंगे ही देंगे, लेकिन ठंड के मौसम में अगर आप अपने बड़े मुर्गियों को एंटीबायोटिक नहीं दे रहे हैं तो आप कम से कम महीने में तीन दिन के लिए एंटीबायोटिक ज़रूर दें। इसके अलावा ठंड के मौसम में हर पंद्रह दिन में आप अपने बड़े मुर्गियों को तीन दिन के लिए मल्टीविटामिन ज़रूर दें। जैसे कि आपने अगर आज मल्टीविटामिन चलाया तो आज देना है, कल देना है और परसों देना है। उसके बाद आपको पंद्रह दिन गैप कर देना है, उसके बाद फिर तीन दिन के लिए आपको मल्टीविटामिन देना है। दोस्तों, अगर आप मुर्गियों को एंटीबायोटिक देते हैं, मल्टीविटामिन देते हैं तो उनका रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाता है और उनका शरीर भी गर्म रहता है, तो मुर्गियों में बीमारी आने के चांसेस कम होते हैं। दोस्तों, ठंड के मौसम में मुर्गियों में होने वाली कोई भी बीमारी हो बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैलती है, क्योंकि हम ज़्यादातर टाइम पर्दा को बंद करके रखते हैं और पर्दा बंद होने के कारण हवा अंदर में ही घूमते रहता है और अगर वो बीमारी संक्रामक है, फैलने वाली है, तो जाहिर सी बात है आपके पूरे सेट में बहुत तेज़ी से फैलेगी। तो इसलिए इस video में जो भी जानकारी आपको दिया गया है उसको फॉलो करना है, साथ ही साथ जो भी दवाई ज़रूरी होता है उसको आप अपने मुर्गियों को ज़रूर दें। दोस्तों, इस video में आपको वैसे तो ज़्यादा दवाइयों के बारे में नहीं बताया गया है, लेकिन एक से लेकर के साठ दिन तक कैसे देसी मुर्गी का पालन करना है उसके बारे में पूरी जानकारी हमारे channel पे उपलब्ध है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और अगर आप channel पे सीधे जा कर के उस video को देखना चाहते हैं तो आप ज़रूर देखें। एक से लेकर के साठ दिन तक का आपको video बहुत ही आसान तरीका से समझाया गया है। अगर आप पहली बार भी फार्मिंग कर रहे हैं तो आपको उस video से बहुत ज़्यादा लाभ होने वाला है और मुर्गी पालन में जो भी कठिनाइयाँ आपको आ रही हैं वो आसान हो जाएंगी।
तो ठीक है दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही और इसी तरह से मुर्गी पालन से संबंधित जानकारी वाला video हम अपने channel पर लाते रहते हैं। और अगर आप भी मुर्गी पालन में intrest रखते हैं तो hamare channel को subscribe करके बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि जब भी इस तरह का video channel पर आए सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो ठीक है, मिलते हैं फिर एक नई video नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।